अब crypto में पहले जैसी बात नहीं रही। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं आपके कमेंट्स की, क्योंकि आपके जितने भी कमेंट्स आते हैं, जिस भी चीज़ को लेके आते हैं, तो हमारी पूरी कोशिश रहती है कि उस पर वीडियो बनाया जाए। और बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं crypto market कब ऊपर जाएगा, अब crypto में पहले जैसी बात नहीं रही, पहले crypto रातों रात करोड़पति बना देता था और अब वो बात नहीं रही है, तो कब crypto market ऊपर जाएगा, बहुत सारे लोग यहाँ पे परेशान हैं। और आज हम इस चीज़ को समझेंगे, क्या crypto market में रातों रात करोड़पति पहले बने हैं और आगे भी बन सकते हैं, क्या ये चीज़ सही है, और इसको भी जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मिथ भी होते हैं और बहुत सारे लोग मिथ पे रहते हैं, मिथ पे बिलीव कर लेते हैं। और crypto market में सबसे पहली चीज़, अब वो टाइम नहीं है, ना ही पहले वो टाइम था कि आप रातों रात करोड़पति बन जाओ, ठीक है। एक करोड़पति अगर आपको बनना है, crypto market आपको ज़रूर बना सकती है और crypto market में इतना पोटेंशियल ज़रूर है, आपको करोड़पति क्या करोड़ोपति भी बना सकती है, लेकिन एक टाइम के बाद बना सकती है। उसके लिए आपको लंबा वेट भी करना पड़ सकता है। और यहाँ पे जितना आप पेशेंस रखेंगे, पेशेंस का आपको फल, जो फ्रूट भी है, जो फल भी है, वो भी अच्छा मिलेगा। तो पेशेंस आपको रखना पड़ेगा। crypto market अभी जो सिचुएशन देखें, आप एक साल पहले के प्राइजेस ले लीजिए, अगर आप जनवरी 2021 में देखेंगे सभी crypto के प्राइस, तो इस टाइम जो प्राइस है वो काफ़ी कम थे उस टाइम पे, और एक डेढ़ साल में भी बहुत सारे क्रिप्टोज ने बहुत अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर आप एक डेढ़ साल भी पेशेंस रखते हो, अभी आपने एक नया बुल रन देखा था पिछले साल ही, मतलब अक्टूबर मंथ के अंदर, उस अक्टूबर मंथ के बाद भी अभी यहाँ पे सिक्स मंथ ही कंप्लीट हुए हैं, पूरा वन ईयर भी नहीं हुआ है। तो वन ईयर टू ईयर इतना तो आपको पेशेंस रखना चाहिए। वैसे अगर आप फाइव ईयर crypto market को देते हो तो ये crypto market आपको करोड़पति जरूर बना देगी अगर पाँच साल आप देते हो, ठीक है। लेकिन इतना टाइम कोई देता नहीं है, कोई देना चाहता नहीं है, सबको जल्दी रिजल्ट चाहिए। तो जल्दी रिजल्ट चाहिए तो क्या होता है कि जब एक बुल रन आता है ना, जो हमने देखा 2021 में, उसके बाद थोड़ा सा हमको एक मार्केट स्लो भी देखने को मिलता है। और जिस तरह की मार्केट की साइकिल्स पहले रही हैं, जो पहले आप रिकॉर्ड देखेंगे तो मार्केट यहाँ पे बुल रन के बाद थोड़ा सा स्लो हो जाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मार्केट रुक जाता है या मार्केट आगे नहीं जाने, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मार्केट रुक जाएगा या मार्केट रुक गया है, ऐसी चीज कभी नहीं हो सकती। मार्केट ना कभी रुका है ना ही रुकने वाला है। सिचुएशन थोड़ी सी स्लो जरूर हो जाती है, थोड़ा सा डिले जरूर हो जाता है नेक्स्ट बुल रन तक, लेकिन यहाँ पे रुकता कुछ भी नहीं है। बिटकॉइन 12 साल में नहीं रुका, इथीरियम भी नहीं रुका इतने सालों में, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं रुकता है और crypto market हमेशा ही चलता रहेगा। बस आपको यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। और बहुत सारे लोग जो परेशान हैं crypto market की सिचुएशन देख के, क्योंकि अक्टूबर नवंबर के अंदर बहुत सारे लोगों ने हाई, लोगों ने हाई प्राइस के ऊपर crypto बाय किए थे। उस टाइम बुल रन था मार्केट के अंदर और सारे crypto हाई प्राइस पे थे।
तो गोल्डन रूल भी हमने आपके साथ डिस्कस किया है, crypto में हाई प्राइस हो तो आपको crypto नहीं खरीदना चाहिए, लो प्राइस पे खरीदना चाहिए। लो पे हमेशा जब मार्केट डिप में जाए तब आप खरीदो, जब ऊपर जाए तब आप सेल करो। ये भी एक बहुत बड़ी आ, लोगों को नहीं पता इन सब चीज़ों के बारे में, तो ये ये चीज़ आपको ज़रूर अपना लेनी चाहिए अगर आप एक अच्छा बेनिफिट crypto market से चाहते हो। तो बिल्कुल मार्केट से आपको अगर अच्छा बेनिफिट लेना है तो इन इन गोल्डन रूल्स को तो आपको फॉलो करना ही होगा, लेकिन यहाँ पे आ, आपको वेट भी करना होगा, पेशेंस भी रखना होगा और मार्केट नहीं रुकता है यहाँ पे, ठीक है। मार्केट अगर आप ये सोच रहे हो कि मार्केट में पहले जैसी बात नहीं रही है तो मार्केट में बिल्कुल बात है, लेकिन सही टाइम आने में आपको मार्केट अपनी पावर दिखाएगा और बुल मार्केट का वेट आपको करना ही चाहिए और करना ही पड़ेगा जब तक सिचुएशंस यहाँ पे ठीक होती नहीं दिखती है। यही कुछ चीज़ें थी और बहुत सारे लोग बोल रहे थे मार्केट में अब वो पहले जैसी बात नहीं रही है, तो एक स्लो साइकिल भी हमको देखने को मिलती है बुल रन के बाद, लेकिन उसके बाद फिर से सिचुएशन अच्छी होती है, लेकिन उसके लिए आपको वेट करना पड़ता है। यही कुछ चीज़ें थी। I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।